हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं अपने स्वाद भी और सेहत भी की कड़ी में साबूदाने की खिचड़ी। आप सोचेंगे साबूदाने की खिचड़ी में सेहत क्या है? अरे हाँ, हम आज इसको एक बड़े ही इनोवेटिव वे में बना रहे हैं जिससे कि ये बहुत ही हेल्दी हो जाएगी। तो आज हम बना रहे हैं वेजिटेबल्स के साथ साबूदाने की खिचड़ी। तो जब भी आपको व्रत ना हो और खिचड़ी खाने का मन हो तो आप ज़रूर से यही vegetable khichadi बनाइए, बहुत ही अच्छी लगती है। और आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। हमने साबूदाने को करीब 4 से 5 घंटे भिगो कर रख दिया था। ध्यान रहे पानी sabudana डूबे इतना ही रखे जिससे वो खिले खिले रहेंगे। साबूदाने में हम मिर्च, धनिया पाउडर, नमक और शक्कर डाल देंगे और इन सबको मिक्स कर लेंगे। देखिए कितने खिले खिले बने हैं। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और फिर इसमें जीरा और काली मिर्च डाल देंगे क्रश करके, और फिर हम इसमें मूंगफली के दाने डालकर उन्हें अच्छे से भून लेंगे। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। मूंगफली भून जाने के बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ आलू डाल देंगे और उसे थोड़ी देर तक ढककर पका लेंगे। जब ये थोड़ा पक जाएगा तो हम इसमें बाकी सब्जियां मटर, गाजर और शिमला मिर्च डाल देंगे और उनको भी सबको मिक्स करते हुए ढककर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। 3 से 4 मिनट के बाद हम देखते हैं कि हमारी सब्जियां पककर सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इसमें मसाला मिला हुआ sabudana डाल देंगे और उसे सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर 5 से 6 मिनट के लिए पकने को छोड़ देंगे। 6 मिनट बाद हम देखते हैं कि हमारे साबूदाने पककर सॉफ्ट हो चुके हैं और एकदम बढ़िया हो गए हैं। अब हम इसमें नींबू और साथ ही हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे और उन दोनों को अच्छे से खिचड़ी में मिक्स कर लेंगे। लीजिए, हमारी एकदम खिली खिली हेल्दी और इनोवेटिव साबूदाने की स्वादिष्ट खिचड़ी बनकर तैयार है, जो कि खट्टी भी है और मीठी भी है। एंजॉय करें इसे और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। इस वेजिटेबल से भरपूर खिचड़ी को आप अनार के दाने और फलियाली मिक्सचर के साथ सर्व करें, ये और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी।